Hi friends, flavours from Banaras में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज दिवाली है और आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं दीपावली की सबसे खास रेसिपी। हम सभी के घरों में दीपावली के दिन Suran ki sabji ज़रूर बनाई जाती है। आज मैं आप लोगों के लिए Suran ki sabji की जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो रेसिपी आप सभी को बहुत पसंद आने वाली है। तो आइए शुरू करते हैं Suran ki sabji. सूरन का अलग अलग जगहों पर अलग अलग नाम है। कहीं इसको जिमीकंद बोला जाता है, कहीं इसको ओल कहा जाता है और कहीं इसको सूरन कहा जाता है। तो यहाँ मैंने देशी सूरन लिया है। देशी सूरन काटने से पहले यथासंभव यह प्रयास करना है कि हमें अपने हाथों को कवर करके तब हम सूरन को काटें। जैसे अब अभी मैंने यहाँ पर ग्लव्स लगाया है और अगर आपके पास ग्लव्स नहीं है तो आप पॉलीथिन भी इस तरीके से अपने हाथों में पहन सकते हैं। ऐसा इसलिए करना पड़ता है क्योंकि देशी सूरन में थोड़ी सी चुनचुनाहट होती है और अगर वो इस तरीके से अगर हमारे हाथों से टच हो जाए तो हमारे हाथों में हल्की फुल्की खुजली होने लगती है। और देशी सूरन को बनाने के बाद भी अगर हम इसको ढंग से नहीं बनाते हैं और इसके लिए जो सावधानियां रखनी है वो नहीं रखेंगे तो बनाने के बाद भी जब हम खाएंगे सूरन तो भी हमारे गले में और हमारे मुंह में थोड़ी सी चुनचुनाहट होती रहेगी। तो आज के वीडियो में मैं आपको वो टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगी जिसकी सहायता से आप सूरन बहुत अच्छी तरीके से बना सकेंगे और सूरन खाने के बाद आपको कोई खुजली या चुनचुनाहट नहीं होगी। इसके लिए वीडियो आपको अंत तक देखना होगा, तो प्लीज़ बने रहिए हमारे साथ। आप वीडियो में देख रहे होंगे कि मैंने सूरन के बड़े बड़े पीसेस काट लिए हैं और सबसे पहले मैंने सूरन के एक्सटेंशंस को निकाल दिया था। सूरन में जो छोटे छोटे एक्सटेंशंस हैं वो मैंने काट के अलग कर लिया। इसके बाद बड़े पीसेस काट के और अब हमने सूरन के जो छिलके हैं उन्हें हटा दिया। अब आप देख सकते हैं कि हमने सूरन के छिलके हटा दिए हैं और अब जो ये बड़े पीसेस थे उससे मैं छोटे छोटे पीसेस काट रही हूँ। ये पीसेस थोड़े मोटे होंगे और इसी तरीके से हम बाकी के जो सूरन हैं उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। हमने जो सूरन लिया था वो लगभग 2 से 2.5 किलो का था, तो मैं यहाँ पे आधा सूरन बना रही हूँ। तो मैंने आधा सूरन काट के अलग कर लिया है। बाकी का सूरन मुझे धूप में 2 से 3 दिन रखना है ताकि वो ख़राब ना हो और बाद में मैं उसका यूज़ कर सकूँ। तो ये सारे पीसेस कट चुके हैं और अब हम एक बर्तन में पानी लेंगे और इसमें डाल देंगे फिटकरी। तो ये मैंने फिटकरी का चूरा कर लिया है, ये लगभग 3 चम्मच फिटकरी है और इसको हम थोड़ी देर पानी में घोल लेंगे। तो जब हल्का सा डिज़ोल्व हो जाए ये फिटकरी तो अब हमें इसमें सूरन के पीसेस डाल देने हैं। पानी की मात्रा हमें इतनी रखनी है कि सारे जो सूरन के पीसेस हैं वो अच्छी तरीके से पानी में डूबे रहें।
तो ऐसा लग रहा है कि ये जो बर्तन है ये छोटा पड़ेगा, तो इसकी जगह पे हमें दूसरा बर्तन लेना होगा। तो मैं एक दूसरा बर्तन ले लेती हूँ यहाँ पर। तो ये बड़ा बर्तन मैंने ले लिया है और इसमें हम ये सारी चीज़ें पलट देंगे और जो बाकी के सूरन है वो भी इस पानी में डाल देते हैं। और अब इसको अच्छी तरीके से एक बार मिक्स कर देते हैं। हमें ये इंश्योर करना होगा कि जो सूरन के टुकड़े हैं वो पानी में भीगे रहें। और अब हम इसको लगभग 4 घंटे के लिए इसी तरीके से ढक के रख देंगे। 4 घंटे से ज़्यादा का समय हो गया है और अब हम सूरन को चेक कर लेते हैं। अब हम सूरन को फिटकरी के पानी से निकाल लेते हैं और उसको 4-5 बार अच्छी तरीके से रगड़ कर साफ कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि सूरन के पीसेस पे जो थोड़े बहुत छिलके लगे हुए थे वो भी अच्छी तरीके से साफ हो चुके हैं। सूरन को किसी स्ट्रेनर या जालीदार डलिया में निकाल लेंगे और इसके ऊपर अब हमें डालना है नमक। तो हमने यहाँ पर लगभग 4 टेबलस्पून नमक मिलाया है और ये नमक हमें सूरन के ऊपर इस तरीके से लगाना है ताकि जो नमक है वो सारे पीसेस पे अच्छी तरीके से कोट हो जाए। तो अगर नमक कम लग रहा है तो हम थोड़ा नमक यहाँ पे और मिला देते हैं और नमक को इस तरीके से हम सूरन पे कोट कर लेते हैं। अब हम इस बास्केट के नीचे एक गहरा बर्तन लगा देंगे और ऊपर से इसको एक ढक्कन से ढक देते हैं और इसको इस तरीके से हमें लगभग 2 घंटे के लिए छोड़ देना है। 2 घंटे बाद जब हम सूरन को चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि सूरन का जो रंग है वो काफ़ी बदल गया है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी मात्रा में सूरन ने पानी रिलीज़ किया है। और अब हम सूरन को दूसरे गहरे बर्तन में ले लेते हैं और इसको कम से कम 4 से 5 बार रगड़ रगड़ के हमें धुल लेना है ताकि जो एक्स्ट्रा नमक हमने ऊपर से डाला है वो इससे अलग हो जाए। अब हम गैस पर कुकर रखेंगे और उसमें 2 चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल गरम हो जाने पर हमें इसमें डालना है 1 चम्मच मेथी के दाने और जैसे ही मेथी के दाने चटकने लगे तो उसमें हमें सूरन के टुकड़े डाल देने हैं। एक चीज़ यहाँ पर ये ध्यान देना है कि हमें सूरन को पकाने के लिए पानी का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। सूरन को हल्का सा सौटे कर लेते हैं और इसके बाद हम डाल देंगे इसमें अमचूर पाउडर और नमक। तो सूरन को पकाने के लिए यहाँ पर खटाई की जो मात्रा होती है वो ज़्यादा डालनी होती है, तो यहाँ पर हम लगभग 2 चम्मच खटाई डालेंगे।
और इसके बाद हमें इसमें लगभग 1 चम्मच नमक डाल देना है। ये दोनों चीज़ें अच्छी तरीके से सूरन में मिला देते हैं और फिर हमें कुकर में प्रेशर लगा देना है और लो मीडियम फ्लेम पर हम इसे 2 सीटी आने तक पकाएंगे। और जब तक सूरन पक रहा है तब तक हम सूरन के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है, लगभग 15 कली लहसुन, 5 से 6 हरी मिर्च और 1 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है और इसको अब हम पीस लेंगे। तो ये पेस्ट तैयार है और अब हम इसको एक दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हमें इसमें डाल देना है 1 टीस्पून हल्दी, 1.5 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और इसके साथ ही हमें डाल देना है इसमें 1 टीस्पून गरम मसाला। इसके साथ ही हम मिलाएंगे इसमें 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर और 2 टेबलस्पून चावल का आटा। अब इसके बाद हमें इसमें मिलाना है नमक। तो नमक हम यहाँ स्वाद के अनुसार रखेंगे और ये चीज़ भी ध्यान रखेंगे कि हमने जब सूरन पकने के लिए रखा था तो हमने इसमें थोड़ा सा नमक मिलाया था। अब ये सारी चीज़ें हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं और इसका एक बहुत ही अच्छा सा पेस्ट तैयार करते हैं। तो ये पेस्ट तैयार हो गया है और अब इसमें हम डाल देंगे 2 चम्मच नींबू का रस और एक बार इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम मसाले को साइड में रख देते हैं। तो हमने कुकर में जो सूरन रखा था पकने के लिए वो भी हो चुका है, तो उसको भी चेक कर लेते हैं। तो सूरन भी पक चुका है और इसको एक चाकू या चम्मच की सहायता से ऐसे हम देख सकते हैं। अब एक बड़ी थाली या प्लेट में हम कुकर से सूरन को निकाल लेते हैं और ये देखिए, अब इसको हम 5 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो सूरन ठंडा हो चुका है और अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हमने गैस पर एक पैन रख दिया है और इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। Suran ki sabji सरसों के तेल में सबसे ज़्यादा अच्छी बनती है। तेल गरम हो चुका है और अब हम सूरन के टुकड़ों को इस मसाले में डालेंगे। तो हमने यहाँ पे 4 से 5 टुकड़े लिए हैं सूरन के और अब हम इन पर मसाले कोट करेंगे। तो हमने जो मसाला तैयार किया है वो काफ़ी सूखा है, उसमें पानी की मात्रा बहुत कम है। अगर हम मसाले में ज़्यादा पानी डाल देंगे तो फ्राई करते समय जो सूरन है वो मसाला छोड़ देगा। अब हम सभी टुकड़ों पर अच्छी तरीके से मसाला कोट करके पैन में फ्राई होने के लिए डाल देंगे।
और जब हम ये टुकड़े फ्राई करेंगे तो जो फ्लेम है वो लो पे होना चाहिए, नहीं तो फ्लेम हाई होने के कारण मसाला जल जाएगा और जो हमारा सूरन है वो क्रिस्प नहीं होगा। तो इसको हमें एकदम लो फ्लेम पे ही धीरे धीरे क्रिस्प होने तक फ्राई करना है। लगभग 1 मिनट हो चुके हैं। तो अब हम धीरे धीरे ये जो सूरन के टुकड़े हैं इनको पलट देते हैं ताकि ये दूसरी तरफ से भी अच्छी तरीके से सिक जाए। हमको ये टुकड़े चारों तरफ से सेकने हैं, तो अब हम इस तरीके से इनको सारे किनारों पे सेक लेंगे। आप देख सकते हैं कि हमने चारों तरफ से सूरन को फ्राई कर लिया है और ये सूरन अब एकदम तैयार है। अब हमें फ्लेम को बंद कर देना है और इन सूरन के टुकड़ों को दूसरे प्लेट में निकाल लेना है। तो लीजिए दोस्तों, तैयार है Suran ki sabji. Suran ki sabji बनाने में समय तो ज़रूर लगता है, लेकिन ये सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप इस दीपावली इस सब्जी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करिएगा। साथ ही ये रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। ऐसी ही और रेसिपीज़ के लिए हमसे जुड़े रहिए और देखते रहिए FLAVOURS FROM BANARAS। आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी दिवाली।